नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। जब भी महाराष्ट्र में कोई राजनीतिक उथल-पुथल होती है, उसका असर बिहार में तलाशा जाने लगता है। कुछ हद तक ये सही भी है, लेकिन बहुत हद तक ये सही नहीं है। पिछले साल यानी कि 2022 में महाराष्ट्र में BJP ने ऑपरेशन लोटस चलाया था और एक झटके में NCP और शिवसेना की सरकार जो है वो एनडीए की सरकार में बदल गई वहाँ। और जब महाराष्ट्र में सरकार का परिवर्तन हुआ तो बिहार में जो एनडीए की सरकार चल रही थी वो डगमगा गई, क्योंकि उसका असर यहाँ पड़ने लगा। अब JDU ने सोचा कि शिवसेना को जब तोड़ दिया BJP ने तो JDU को भी तोड़ सकती है BJP. इसी डर और भय की वजह से एक झटके में बिहार में एनडीए सरकार महागठबंधन की सरकार में बदल गई। अब एक बार फिर ठीक लगभग समय वही है, पिछले साल भी लगभग इसी समय ये उथल-पुथल हुई थी और इस साल भी NCP को जिस तरह से तोड़ा गया है उसका असर बिहार में तलाशा जा रहा है। देखिए, बिहार ने एक बड़ा ऐतिहासिक काम किया पटना में, खासतौर पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar, जिन्होंने विपक्षी दलों को एक साथ एक छत के नीचे बैठा दिया, जो अब तक हुआ नहीं था। और उस बैठक के लगभग दो हफ्ते के बाद ही NCP टूट जाती है, जबकि शरद पवार अपनी बेटी सुप्रिया सुले के साथ पटना में मौजूद थे, अजीत पवार नहीं आए थे। लेकिन अजीत पवार मैक्सिमम विधायकों को लेकर निकल जाते हैं। अब कार्रवाई भी हुई है NCP की तरफ से उन लोगों पर, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ये विपक्षी एकता को झटका देने के लिए इस तरह का, इस तरह की कार्रवाई की गई है, NCP को तोड़ा गया है? क्योंकि महाराष्ट्र में तो सरकार चल ही रही थी शिवसेना और BJP की, जो शिंदे के साथ है, शिंदे गुट के साथ, तो ऐसे में NCP को लाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? तो कहीं ना कहीं इसका मतलब विपक्षी एकता की हवा निकालना भी जरूर रहा है। अब कहा जा रहा है कि बिहार में भी उस तरीके की बात हो सकती है, BJP कुछ कर सकती है। और सबसे बड़ी बात की जो बिहार के वरिष्ठ BJP नेता हैं, राज्यसभा सांसद, पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने भी आशंका जाहिर की है कि यहाँ भी JDU में टूट हो सकती है। और इस आशंका को तब और बल मिल गया जब पिछले तीन दिनों से मुख्यमंत्री Nitish Kumar लगातार अपने विधायकों से मिल रहे हैं, वन टू वन बात कर रहे हैं। हालांकि ये टूट से पहले से उनकी प्रक्रिया चल रही है, लेकिन चूंकि Nitish Kumar राजनीति के माहिर खिलाड़ी हैं, उनको बहुत कुछ पहले ही भाप लेते हैं वो, तो हो सकता है भाप कर उन्होंने अपने विधायकों को एकजुट रखने के लिए वन टू वन वो बैठक कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, सबसे हालचाल पूछ रहे हैं। कहा जा रहा है कि ढाई साल से सालों से वो मिले ही नहीं विधायकों से, अब उनको बुला बुला के मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये आशंका ज़रूर है JDU के अंदर कि उनकी पार्टी टूट सकती है। तो पार्टी को टूट से बचाने के लिए Nitish Kumar क्या कर सकते हैं, इस पर भी चर्चा हो रही है। चर्चा ये हो रही है कि अगर आरजेडी और JDU का विलय हो जाए, आपको याद होगा कि आरजेडी और JDU के विलय की बात सरकार बनने के साथ ही शुरू हो गई थी और उस सिलसिले में जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल की, तो उन्होंने अपने पार्टी का नाम बदलने का और सिंबल बदलने का भी एक तरीके से प्रस्ताव पास कराया था। तो उससे ये लगा कि JDU और आरजेडी का विलय हो जाएगा, तो विलय हो जाएगा तो दोनों पार्टियां मिलके 125 हो जाएंगी, 125 से भी के लगभग, जो बहुमत से ज़्यादा है, और पार्टी तोड़ना तब आसान नहीं होगा BJP के लिए। तो ये बात, इस बात की भी चर्चा है। पर सवाल है कि अभी पार्टी तोड़ने का BJP का यहाँ क्या उद्देश्य हो सकता है बिहार में अगर देखें तो। अगर आंकड़ों की बात करें तो BJP अगर पूरी के पूरी BJP और JDU तो सरकार में थे ही, और दोनों मिलकर मुश्किल से बहुमत के आंकड़े को पार पहुंच पहुंच पाते हैं, आंकड़े तक पहुंच पाते हैं, 122 की संख्या। तो ऐसे में JDU को तो पूरा का पूरा तोड़ना पड़ेगा, जो कि कहीं से भी संभावना दिखाई नहीं देती है। कहने का मतलब यह है कि महाराष्ट्र की परिस्थिति, जो आंकड़े हैं, चुनावी आंकड़े और बिहार के चुनावी आंकड़े, दोनों में अंतर है। और सरकार में होकर किसी पार्टी को तोड़ना आसान होता है, लेकिन विपक्ष में रहकर तोड़ना ये मुश्किल है। हालांकि इस, इसी इसी परिस्थिति में पिछले साल महाराष्ट्र में शिवसेना और NCP की सरकार गिराकर BJP ने सरकार बना ली थी, ये अलग बात है। पर सबसे बड़ी बात कि महाराष्ट्र और बिहार के राजनीतिक फील्ड का भी अंतर है, राजनीतिक सोच का भी अंतर है, नेताओं के आचार विचार का भी अंतर है। जिस तरीके से महाराष्ट्र में बदल जाते हैं नेता, वो बिहार में उस तरीके से नहीं बदल सकते हैं। तो ये कहीं से भी संभावना नहीं दिखाई दे रही। हाँ, चुनाव से पहले उथल पुथल होगी, ज़बरदस्त उथल पुथल होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लोकसभा चुनाव को ले लें तो जो उम्मीदवार, जो सांसद हैं JDU के, उसमें भी लगभग 50% इधर उधर जा सकते हैं BJP में, ऐसा माना जा रहा है। इसी प्रकार से अगर चुनाव का समय आएगा विधानसभा का, तो विधायक भी इधर उधर होंगे। लेकिन अभी चूंकि सरकार में है, असंतोष है JDU के अंदर, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी पार्टी पाला बदलने का कोई मतलब इसलिए नहीं है कि स्पष्ट रूप से सरकार बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। BJP को अगर बिहार में सरकार बनानी पड़ेगी ना, तो दो पार्टी तोड़नी पड़ेगी, अकेले से नहीं हो पाएगा। तो ये मुश्किल काम है, ये असंभव है लगभग। और मुझे नहीं लगता कि BJP इतना बड़ा स्टेप लोकसभा चुनाव से के पहले ले सकती है। तो विचार आप करिए, क्या इसका असर पड़ेगा महाराष्ट्र का बिहार पर। बाकी आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।